Hello friends, welcome to my channel. आज हम जैसे यहाँ पे हमारे Shoulder जो है, कुर्ती के Shoulder होते हैं, वो कैसे ज्वाइन करने हैं ये मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमने ये बैक साइड जो है वो तैयार किए हैं। बैक साइड का जो नेक है वो भी हमने तैयार किया है, लेकिन बैक साइड के नेक के ऊपर हमने इस तरह से अंदर के साइड में फोल्ड करके इसके ऊपर हमने सिलाई नहीं लगाई है, क्योंकि हमें Shoulder को ज्वाइन करना पड़ता है, इसीलिए हमने ये सिलाई नहीं लगाई। उसके बाद ये बैक साइड का जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हमने कट किया है, लेकिन यहाँ पे हमारा ये फ्रंट साइड का जो कपड़ा है उसे हमें कट करना बाकी है। ये देखिए यहाँ पे मैंने आपको बिना बुकरम का गला जो है वो कैसे बनाना है ये भी मैंने आपको सिखाया है। तब देखिए इसे हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है अस्तर के साथ हमें कटिंग करनी है। यहाँ पे भी हमें कट करना है। ये देखिए यहाँ पे भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कट कर लेते हैं। जो अस्तर से अस्तर के साथ हमें एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो कट करना है बाकी का। ये देखिए अब ये हमारी सीधी साइड है, ये सीधी साइड है और ये उल्टी साइड है। अब इसे हमें इस तरह से रखना है और ये बैक साइड है हमारी। अब देखिए यहाँ पे हमारी ये बैक साइड है, ये हमारी सीधी साइड है और ये जो है ये हमारी उल्टी साइड है। यहाँ पे भी हमारी ये सीधी साइड है और ये उल्टी साइड है। तो इसे हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हमें इसको रखना है। ये जो गला है हमारा इस तरह से फोल्ड होता होगा, तो यहाँ पे हमारा ये देखिए उल्टी साइड है, तो इसे हमें अंदर के साइड में फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। लेकिन जब भी हम Shoulder को ज्वाइन करते हैं तब आपको क्या करना है, ये गला जो है इस साइड में लेना है। ये जो आगे का फ्रंट साइड का हिस्सा है इसे हमें इसके साथ रखना है, गले के साथ रखना है। उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो गला है इसे हमें फ्रंट साइड में लेना है। फ्रंट साइड में लेने के बाद इसके ऊपर हमें ये सिलाई लगानी है। यहाँ पे हम सिलाई लगाते हैं। ये देखिए यहाँ पे हम पहले पक्का करेंगे। पक्का करने के बाद ये देखिए ये फ्रंट साइड जो है इस तरह से रखी है और बैक साइड का जो नेक है इसे हमें इसके ऊपर रखना है और फिर इसके ऊपर सिलाई लगानी है।
अभी दूसरा हिस्सा जो है ये देखिए, ये अंदर के साइड में फोल्ड हो जाता है ये गला, लेकिन ऐसा नहीं करना है, इसको बाहर के साइड में निकालना है। बाहर के साइड में निकालेंगे तो ये जो फ्रंट साइड है ये गले के साथ साथ हमें रखना है। इसके साथ रखेंगे तो इसे हमें इस तरह से अंदर फ्रंट साइड में इसे रखना है और फिर इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। अच्छे से इसको पक्का करना है। वापिस हम इसके ऊपर डबल सिलाई लगाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे भी हमें इस तरह से इसको कट करना है। इस साइड में कट करना है गले के साइड में, और इस साइड में भी हल्का सा इसे कट करना है। अभी कट करने के बाद ये देखिए हमें इस तरह से लेना है। ये देखिए, तो ये हमारा Shoulder जो है अंदर के साइड में फोल्ड हो जाता है, तो इसे हमें इस तरह से लेना है। अब दोनों साइड में दिखाती हूँ, इसे भी आपको इस तरह से लेना है। ये देखिए, ये अंदर के साइड में फोल्ड हो गया और इस तरह से हमारी ये सिलाई आती है। अभी बैक साइड के ऊपर आपको सिलाई लगानी है।
ये देखिए, अब जो एक्स्ट्रा धागे हैं उसको हम निकाल देते हैं। अब इसे हमें सीधा करके मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे। ये देखिए, यहाँ पे हमारा अंदर के साइड में इस तरह से Shoulder जो है वो जॉइंट होता है और इस साइड में भी आपको इस तरह से Shoulder जॉइंट होता है। इससे क्या हो जाता है, जैसे ये फिटिंग जो है गले की वो भी अच्छी आती है और Shoulder जो है इस तरह से ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पे आपको जैसे ये जो सिलाई होती है तो यहाँ पे हमारी ये चुभ जाती है, तो ये चुभती भी नहीं है, एकदम परफेक्ट यहाँ नहीं कि इस तरह से आती है, ये नीचे के साइड में आ जाती है सिलाई। तब देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से रखना है इसको इसे। ये देखिए, तो हमारा ये जो गला है, अब ये बैक साइड का जो गला है इसके ऊपर हमें किनारे पे सिलाई लगाई है। आप चाहे तो इसके अंदर तुरपाई, यहाँ पे किनारे पे आप चाहे तो तुरपाई भी कर सकते हैं। नहीं तुरपाई करनी है तो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा गैप रख के एक किनारे पे आपको सिलाई लगानी है, तो वो भी मैं सिलाई लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। जो अंदर के साइड में हमारी पट्टी है उसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए, इस तरह से हमने इसे गले के ऊपर सिलाई लगाई है। ये देखिए, सिलाई लगाने के बाद ये गला जो है हमारा इस तरह से आता है। एक्स्ट्रा एक एक्स्ट्रा धागे जो है उसे भी हम कट करेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमारा ये गला इस तरह से आप राउंड शेप में इसे सिलाई लगा सकते हैं। आपको ये सिलाई पसंद नहीं होगी क्योंकि ऊपर के साइड में ये तो दिखाई देती है, लेकिन मैचिंग का धागा होगा तब नहीं दिखाई देती ज़्यादा, लेकिन ऐसे दिखाई देती होगी, आपको पसंद नहीं होगी तो आपको क्या करना है, अंदर के साइड में आपको तुरपाई करनी है। लेकिन तुरपाई करने से पहले आपको क्या करना है, एक रफ सिलाई लगानी है। यहाँ पे ऐसे जैसे मैंने ये सिलाई लगाई है, यहाँ पे आपको थोड़ी सी मोटी यानी कि रफ सिलाई आपको लगानी है, जो तुरपाई करने के बाद हम खोल देंगे। जैसे यहाँ पे आपको फिर से वापस तुरपाई करनी है, उसके बाद ये जो सिलाई होती है ऊपर के साइड में रफ सिलाई लगाई हुई उसे हमें खोलना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने तो सिलाई लगाई है और ये Shoulder जो है कैसे ज्वाइन करना है ये मैंने आपको बताया है। तो इस तरीके से आप Shoulder, कुर्ती के Shoulder जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं।
तो मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया है। आपको जो भी समझ में नहीं आया होगा फिर ऐसे आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे हमें अगले वीडियो में तो मैं आपको फिटिंग बताऊंगी कैसे करनी है। इससे क्या हो जाता है, जैसे यहाँ पे आपको क्या करना है, स्लीव्स जो है राउंड शेप में गोलाई में हमें इसको ज्वाइन करना है स्लीव्स को। तो आप स्लीव्स ऐसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, पहले स्लीव्स इस तरह से भी ज्वाइन कर सकते हैं और गोलाई में भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको जैसे गोलाई में तो आपको दिखाया है, नहीं तो यहाँ पे आपको कैसे ज्वाइन करना है ये मैं आपको बता देती हूँ। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.